Hello everybody, last lecture में हम थीटा इक्वेशन का सॉल्यूशन देख रहे थे। सॉल्यूशन हमने पूरा कर लिया था, लेकिन लास्ट में वीडियो ब्लैकआउट हो गया था, तो ये सेक्शन रह गया था। थीटा इक्वेशन के सॉल्यूशन के लिए हमने एक सपोजिशन किया था कि सॉल्यूशन में एक ऐसा पार्ट है one minus x square mod m by two और एक unknown part f x. F x का कोई स्पेशल नाम नहीं है, ये एक जस्ट एक इंटरमीडिएट पॉलिनोमियल है। लेकिन ये सवाल भी आ सकता है कि ये कहाँ से आया, ये इसका ये गेस किसने किया, कैसे किया। तो उसका रीजन अगेन है वो जो थीटा इक्वेशन है, अगर आप उसका एसिम्प्टोटिक बिहेवियर देखें, एसिम्प्टोटिक से सेंस ये है जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है एक्स या कॉस थीटा, थीटा की range from zero to pi, तो एक्स की range from minus one to plus one. तो थीटा इक्वेशन में आप लोग देखें तो उसमें डिनोमिनेटर में वन माइनस एक्स स्क्वायर आता है किसी फैक्टर में, ओके। तो अगर x equal to plus one या माइनस वन हो जाए तो वहाँ पे वो terms infinity, the terms blow up, okay. तो हमारी इक्वेशन हम कहते हैं उन पॉइंट्स पे सिंगुलर है। तो हम इस इक्वेशन का, वही हमारे एसिम्प्टोटिक पॉइंट्स हैं, तो उन पॉइंट्स पे हम अपनी इक्वेशन के बिहेवियर को देखने के लिए one minus x square term को कुछ इस तरह से अप्रॉक्सीमेट करते हैं। One minus x square mathematically one upon one plus x upon one minus x होता है। से आप x equal to plus one के क्लोज इन्वेस्टिगेशन करना चाह रहे हैं सॉल्यूशन के नेचर का, तो आप x equal to plus one इस टर्म में तो रख सकते हैं, लेकिन यहाँ नहीं रख सकते। तो वो आप सब्स्टिट्यूट करें तो one upon one minus x square का ये बिहेवियर, ओके। अब इसे आप इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं और अप्रोप्रिएटली आंसर निकालें तो वो आपको x equal to plus one के नियर उसका अप्रॉक्सीमेशन देता है। ऐसे ही x equal to minus one के नियर इनमें से एक टर्म ठीक होगा, दूसरा इल बिहेव्ड होगा, तो उसके हिसाब से आप इक्वेशन को फिर दूसरी फॉर्म में फॉर्मुलेट करते हैं, उसके सॉल्यूशंस चेक करते हैं। तो वहाँ से आपको पता लगता है ये जो दो अलग अलग केसेस बने, एक x equal to plus one और एक x equal to minus one का, कि ये जो सॉल्यूशन है थीटा इक्वेशन का, इसमें एक one minus x to the power mod m by two term होना चाहिए और एक one plus x to the power mod m by two. तो दोनों टर्म्स को आप इंक्लूड कर दें, सारा का सारा एसिम्प्टोटिक बिहेवियर जो है एक्स का वो फिर इस फैक्टर में आ जाता है एक, ओके this, तो this is how you get. फिर हमने ये एफ की एक इक्वेशन लिखी थी, फिर एफ को सीरीज सॉल्यूशन मेथड से सॉल्व किया था, या एफ से हम वाई पे आए थे, लेकिन ओवरऑल एफ जो है वो Legendre polynomial of order L का मॉड एम टाइम्स डिफरेंशिएशन है, okay, this we have done. और अगर मैं रॉड्रिक्स फार्मूला पुट करूँ पी एल, तो उसमें apart from constants x square minus one power L के एल डिफरेंशिएशन होते हैं और यहाँ एम डिफरेंशिएशन और हैं, तो total number of differentiation becomes L plus mod m, okay. So this is what I want to write. ये यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन फैक्टर है, आ, ये थीटा अभी हमारा अननॉर्मलाइज्ड है, इसको अगर नॉर्मलाइज करें और नॉर्मलाइजेशन की वैल्यू एल और एम दोनों पे डिपेंड करेगी, ओके। और ये जो चीज़ है ये पूरी थीटा जो है, चाहे आप इसे बोलें या इसे बोलें या इसे लास्ट में ये, ये है associated Legendre polynomials, okay. Associated Legendre polynomials दो नंबर्स पे डिपेंड करेगा, एल और एम। एम का मॉड आएगा बट एल और एम की वैल्यू पे डिपेंड करेगा। तो डिपेंडिंग ऑन वो आपका जो थीटा है उसके साथ भी हम दो इंडिसेस अटैच कर देंगे, डिपेंडिंग ऑन थीटा कौन सा वाला, एल इक्वल टू टू वाला और एम इक्वल टू वन वाला या वट एवर, तो थीटा के साथ दो इंडिसेस, दो क्वांटम नंबर्स अटैच हो गए। साथ साथ एक नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट भी आएगा। नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट की वैल्यू मैंने यहाँ पे लिख रखी है, इसको नेक्स्ट उसमें हम डिराइव नहीं करेंगे, बट ये नॉर्मलाइजेशन के कैसे डिटरमिन करते हैं that would come, okay. ये एल और एम के टर्म्स में है, तो ये नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट हर एल और एम कॉम्बिनेशन के लिए अलग अलग बनेगा, तो इसीलिए इसके साथ हमने एल एम लिखा है।
ओके, अब ये बात तो हुई, ये जो है this was large amount of mathematics. पिछले तीन चार पाँच लेक्चर से जब हम इक्वेशन सॉल्व कर रहे हैं तो हम मैथमेटिक्स ही किए जा रहे हैं। इन जनरल फिजिक्स में होता यही है, जिसे हम कहते हैं ना the language of physics is mathematics. आपको इक्वेशंस को एक्सप्रेस करने या रिजल्ट्स निकालने के लिए मैथमेटिक्स करनी पड़ती है। बट फिजिक्स केवल वही नहीं है कि आपने मैथमेटिक्स किया और आपका काम हो गया। उन रिजल्ट्स को आपने मैथमेटिकली जो निकाला है उनको इंटरप्रेट करना, फिजिक्स क्या फिजिक्स आपको, आपको जो मिला है उसमें क्या फिजिक्स कंटेंट है वो आपको देखना चाहिए। तो यहाँ पे अब हम आने वाले कुछ लेक्चर्स में इसको देखने की कोशिश करेंगे। अगेन बीच बीच में मैथमेटिक्स भी करनी पड़ेगी, लेकिन अब हम थोड़ा फिजिक्स इवॉल्व करेंगे। तो मैं इसे इस तरह से कहता हूँ, अभी हमने एक बड़ा महायुद्ध लड़ा थीटा और फाई इक्वेशन सॉल्व करने के लिए, एक महायुद्ध जैसा था, बहुत कई वीर खेत रहे उसमें, आपके कई पेज लग गए होंगे और आपने बहुत सारे लिख दिया होगा। But after the dust had settled up, जब इतने युद्ध के बाद ये अब धूल बैठ गई, तो ज़रा देखें तो हमने इसमें विजय तो हमने प्राप्त कर ली, क्योंकि मैं सॉल्यूशंस निकाल चुका हूँ, हमारा उद्देश्य यही था। लेकिन वो विजय के बाद प्राप्त क्या हुआ, क्या हमें क्या मिला है, तो let's see. हमने स्फेरिकली सिमेट्रिक सिस्टम के लिए साई को ब्रेक किया था आर और वाई में, आर, आर कोऑर्डिनेट का फंक्शन, वाई एंगुलर कोऑर्डिनेट्स का फंक्शन थीटा फाई का। बाद में इस वाई को हमने खुद थीटा और फाई में ब्रेक किया। हम थीटा और फाई इक्वेशन को अब तक सॉल्व कर चुके हैं। पहले मैं फाई इक्वेशन की बात करता हूँ। ये थी फाई इक्वेशन। इनिशियली इसमें यहाँ पे कैपिटल एम रहा होगा जब हमने सेपरेशन ऑफ वेरिएबल किया था, लेकिन इसको मैं फिर हमने एम स्क्वायर के बराबर शो किया था। और फाई इक्वेशन का solution e to the power iota m phi, और उसके साथ भी एक नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट आएगा, इसको मैं पिछले लेक्चर में मेंशन नहीं किया था, but C not phi, sorry, C function of m, m की अलग अलग वैल्यू के लिए अलग अलग नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट हो सकता है। तो फाई के साथ भी मैंने एक एम अटैच किया है, एम की वैल्यू के हिसाब से अलग अलग फंक्शन बनेगा दिस। तो ये इसे मैं कहूँगा phi wave function. Wave function के अलग अलग पार्ट्स को भी हम वेव फंक्शन ही कहेंगे, phi wave function, theta wave function, r wave function. Okay, तो फाई एम ये है। और ये भी हमने वहाँ देखा था इसके बाद कि फाई एम जो है वो एल जेड ऑपरेटर के साथ आइगन वैल्यू इक्वेशन देता है। एल जेड ऑपरेटर को आप सिंपली इस पर ऑपरेट करें, एल जेड ऑपरेटर इतना होता है minus L H cross del by del phi. इस फाई एम पे ऑपरेट करें आपको ये इक्वेशन मिलती है। आप इसको देखें, अरे फाई एम पे ऑपरेट हुआ और फाई एम वापस मिल गया multiplied by m h cross eigen value equation. Okay, अच्छा ये अभी हम देखेंगे स्पेस क्वांटाइजेशन जो है वो है डायरेक्टली रिलेटेड। हाँ, एक पॉइंट मैं फिर से मेंशन करूंगा, जब भी आप कोई क्वांटम नंबर कहीं पे इंट्रोड्यूस होता है तो हमेशा उसकी रेंज भी आप लिखेंगे, एक बार लिख दें आगे चल जाता है। बट जब मैंने ये लिखा कि फाई एम इतना होता है, ये स्पेसिफाई करना जरूरी था कि एम या तो जीरो होता है, plus minus one, plus minus two. और पिछले लेक्चर में मुझ-, मैं थोड़ा खुद ही कंफ्यूज कर रहा था, m is called the azimuthal quantum number, phi जो एंगल है that is the azimuthal angle, तो ये फाई से एसोसिएटेड वाला क्वांटम नंबर है, so this is the azimuthal quantum number. Okay, theta को हम जेनिथ एंगल या बाकी चीज़ कहते हैं, तो वो, वो अलग क्वांटम नंबर है। ओके, एम इज अच्छा, इसी इक्वेशन का अगर आप स्क्वायर करें, स्क्वायर करने का मतलब एल जेड ऑपरेटर को अगर आप दो बार एक्ट कर दें इस पर, तो फिर से आपको एम एच के क्रॉस का फैक्टर दो बार मिलेगा, तो आपकी इक्वेशन ये बनेगी। और ये इक्वेशन और ये इक्वेशन एक ही है, अभी आप चेक कर सकते हैं। एल जेड का ऑपरेटर का एक्सप्रेशन ये है, apart from factor of h cross वगैरह को आप इधर उधर ट्रांसफर करें, ये इक्वेशन और ये इक्वेशन एक, एक ही है। तो मैं ये कह सकता हूँ phi equation basically L Z की आइगन वैल्यू इक्वेशन है, एल जेड की नहीं है वैसे, वो एल जेड स्क्वायर की है, but more और less it's the same thing. Okay, अच्छा दूसरी चीज़ थोड़ा सी एक मैं थोड़ा सा वो कर रहा हूँ, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी एंड प्रोबेबिलिटी की थोड़ा बात करूँगा। <clears throat> कार्टेशियन सिस्टम में आपने वन डायमेंशन में हमने प्रोबेबिलिटी निकाली, वेव फंक्शन साई एक्स होता है तो उसका साई स्टार से मल्टीप्लाई करके आपको probability density, this is probability density. कई बार जल्दीबाजी में हो सकता है मैं इसे प्रोबेबिलिटी बोल रहा हूँ, बट इस हमें क्लियर होना चाहिए साई स्टार साई केवल प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है। केवल प्रोबेबिलिटी डेंसिटी होने का मतलब क्या है, अगर आपको किसी छोटे से रीजन में, माना ये वन डायमेंशनल केस में है, आपने हर जगह पे वेव फंक्शन निकाल दिया, हर जगह पे आपने रो एक्स की वैल्यू निकाल दी हर पॉइंट पे, तो अगर आप एक छोटे से रीजन की बात कर रहे हैं कि यार मेरा रीजन है एक्स से लेकर एक्स प्लस डी एक्स तक, डी एक्स विड्थ का एक छोटा सी रीजन है, तो उसके अंदर पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है। ये डी एक्स को मैं कहूँगा one dimensional volume, one dimensional system है तो वॉल्यूम केवल डी एक्स है, तो किसी वॉल्यूम के अंदर पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, वो उस प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को उस वॉल्यूम से, एलिमेंट्री वॉल्यूम से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मास और डेंसिटी का जो रिलेशन है, आप ऑर्डिनरी जहाँ डेंसिटी इंट्रोड्यूस करते हैं, rho equal to M upon V, और इसमें अगर अलग अलग पॉइंट्स पे अलग अलग है तो पॉसिबली आप ऐसे लिखते हैं rho equal to D M upon D V. उस पॉइंट पे जो मास और वॉल्यूम का रेशियो है वो डेंसिटी है, तो उस, उस छोटे से वॉल्यूम के अंदर जो कंटेंट मास है उसकी मात्रा कैसे निकलती है, डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करके। तो ये, ये प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है और प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए आपको इसको रो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। मैंने इधर इसे रो लिखा है, इसी चीज़ को मैंने यहाँ पी लिखा है, okay, P x D x, P x के साथ भी डी एक्स है, तो ये चीज़ है आपकी प्रोबेबिलिटी। ये पूरा फैक्टर चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, बट ताकि आप प्रोबेबिलिटी से रिलेट कर सकें। हाँ, ये प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है और पी जो है, और अब ये कैपिटल पी भी आएगा, पी जब फॉर्म में मैंने लिखा है तो पी एक्स डी एक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रोबेबिलिटी इस रीजन के अंदर, किस रीजन के अंदर, ये डी एक्स का फैक्टर इस रीजन के अंदर उस पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी। और अगर आप इसे इंटीग्रेट कर दें पूरे स्पेस के ऊपर से minus infinity to infinity, okay, तो आपको टोटल प्रोबेबिलिटी मिल जाएगी पार्टिकल के पाए जाने की। या आप में से माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी इंटीग्रेशन नहीं करते हैं, आप किसी पॉइंट ए से बी तक इंटीग्रेशन करते हैं, से ए से बी तक, तो उस रीजन के अंदर पार्टिकल के पाए जाने की टोटल प्रोबेबिलिटी ऐसे करके निकल आएगी, ठीक है। पी टोटल इस तरह का एक्सप्रेशन होगा, कई छोटे छोटे रीजन्स की प्रोबेबिलिटी को ऐड किया, पूरे स्पेस के ऊपर कर दिया, तब तो आप इसको चाहेंगे कि ये प्रोबेबिलिटी का इंटीग्रल वन वन है, जो हमारे जिस तरह से हम नॉर्मलाइजेशन करते हैं, ओके। अच्छा, ये कार्टेशियन में बात हो रही है, कार्टेशियन में आप थ्री डी सिस्टम में आए, थ्री डी सिस्टम में आपका प्रोबेबिलिटी डेंसिटी साई आर का फंक्शन हो जाती है, R vector means X Y Z तीनों का फंक्शन है, ओके। तो फिर जो प्रोबेबिलिटी डेंसिटी है उसको आप D cube R, volume three dimension में वॉल्यूम का मतलब एक छोटा सी डब्बा जिसका वॉल्यूम डी क्यूब आर है, उससे मल्टीप्लाई करें तो आपको उस डब्बे के अंदर उस पार्टिकल के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो ये अपने आप में ये फैक्टर रो या पी एक ही चीज़ है वैसे, लेकिन मैंने डिस्टिंक्शन के लिए वो किया है, रो या पी प्रोबेबिलिटी की डेंसिटी है, लेकिन जब उसके साथ वॉल्यूम फैक्टर मल्टीप्लाई करते हैं तो वो डेंसिटी कन्वर्ट हो जाती है प्रोबेबिलिटी में, ओके this. तो इन जनरल प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करें, जो भी रेलिवेंट वॉल्यूम है उस सिस्टम का एलिमेंट्री वॉल्यूम, तो आपको प्रोबेबिलिटी की वैल्यू मिलती है, ओके। तो फिर पी टोटल वैसी करेंगे, माना इस छोटे से डब्बे की जो डायमेंशंस हैं, एक डी एक्स है, एक डी वाई, एक डी जेड, तो इस डी वी को आप लिख सकते हैं D x into D Y into D Z, rho की वैल्यू ये, और फिर इसे इंटीग्रेट कर दीजिए। हो सकता है आप integration minus infinity to infinity करना चाह रहे हो तीनों एक्सिस पे, तब तो आप टोटल प्रोबेबिलिटी जिसे आप वन पे नॉर्मलाइज करना चाह रहे हो, पर माना आप इस बड़, इतने बड़े डब्बे के अंदर प्रोबेबिलिटी निकालना चाह रहे हैं तो एक्स की लिमिट यहाँ से यहाँ तक जो भी बने वो रखो, वाई की लिमिट रखो, जेड की लिमिट रखो, बट ये कार्टेशियन में है। ओके, कार्टेशियन में सिंपली रो के साथ d x d y d z के फैक्टर्स आते हैं और आप इंटीग्रेशन करने लगते हैं। ओके, अच्छा, और कई बार आप ये सोचिए, प्रोबेबिलिटी और रो में कार्टेशियन में कोई डिफरेंस नहीं है। बेसिकली रो को डीवी से मल्टीप्लाई किया, से वन डायमेंशनल केस में देखें, रो को डी एक्स से मल्टीप्लाई किया, तो अगर किसी रीजन में रो कांस्टेंट है, ठीक है, तो डी एक्स अगर कम है तो पी भी कम बनेगा, और डी एक्स ज़्यादा है तो पी भी क्या बनेगा, ज़्यादा। बेसिकली अगर रो कांस्टेंट है तो आप सोच सकते हैं पी और रो एक ही चीज़ है, केवल स्केलिंग का अंतर है। ओके, अच्छा, लेकिन अब स्फेरिकल पोलर में आए तो आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। स्फेरिकल पोलर में भी होता तो वही है साई आर, लेकिन साई इस समय आर थीटा फाई का फंक्शन ट्रीट किया, माना सेपरेशन ऑफ वेरिएबल से हमने उसे ऐसा कर दिया, स्फेरिकली सिमेट्रिक प्रॉब्लम है तो ऐसा। ओके, यहाँ कोई नॉर्मलाइजेशन फैक्टर भी हो सकते हैं, इनफैक्ट हम उसी की बात करने के लिए कर रहे हैं। ओके, अब rho r probability density, psi का मॉड स्क्वायर किया आपने, अब साई का मॉड स्क्वायर मतलब इस पूरे का स्टार इंटू फिर यही फंक्शन, तो आपको एक मिलेगा आर स्टार आर टर्म जो कि मॉड आर स्क्वायर, एक theta star theta mod theta square, phi star phi mod phi square. तो ये है probability density of the finding the particle at point R. Origin के रेस्पेक्ट में जिस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर आर है, ये, ये एक छोटा सी पॉइंट, इस पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी की डेंसिटी है, ये प्रोबेबिलिटी नहीं है, प्रोबेबिलिटी की डेंसिटी इस पॉइंट पे। तो इससे फिर प्रोबेबिलिटी का क्या रिलेशन है, तो इस पॉइंट के अराउंड अगर एक आपका छोटा सी वॉल्यूम है, एलिमेंट्री वॉल्यूम, अगेन उस वॉल्यूम को पहले तो मैं डी क्यूब आर ही लिखूंगा, पर स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में d cube r simply d x d y d z का मल्टीप्लिकेशन नहीं होता है, क्योंकि वहाँ वो कोऑर्डिनेट्स तो है ही नहीं, होता है उतना ही है, लेकिन d x d y d z के टर्म में बात नहीं करनी है, वहाँ आप बात करेंगे d r d theta d phi के टर्म्स में। तो जो एलिमेंट्री वॉल्यूम आपका बनता है थ्री डायमेंशन में, यहाँ तक आपको लगेगा अच्छा वो ये वन डायमेंशनल केस, रो या पी जिसे हम कह रहे हैं उसको वॉल्यूम से, एलिमेंट्री वॉल्यूम से मल्टीप्लाई किया डी क्यूब आर से, बट स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में जो डी क्यूब आर का एक्सप्रेशन होता है r square sine theta d r d theta d phi. यहाँ पे जिन लोगों को ये क्लियर नहीं है मैं रेफर करूँगा, आप नेट से या कहीं से मटेरियल देखिए, आपको इस तरह के फिगर्स मिलेंगे। मैं बहुत अच्छा वैसे भी हाथ से नहीं बना सकता हूँ और मैंने बहुत छोटा बनाया है, बट ये जो एलिमेंट्री वॉल्यूम है it looks like a slice of cake, let me say like that. और इसकी एक साइड डी आर बनती है, एक साइड आर साइन थीटा बनती है, r sine theta d phi, और एक, sorry my mistake, sorry sorry sorry, एक साइड बनेगी r d r, sorry r d theta, sorry sorry sorry, एक साइड डी आर बनती है, एक साइड आर डी थीटा और एक side r sine theta d phi. आप उस ज्योमेट्री को बड़े फिगर में देखेंगे आपको एकदम क्लिक हो जाएगा क्या मतलब है। तो ये जो वॉल्यूम है तीन साइड से बना है, अगर ये वॉल्यूम बहुत छोटा है, मैं कह रहा हूँ केक साइज की तरह दिखता है, पर अगर ये इन्फिनिटिमल बहुत छोटा वॉल्यूम है तो आप सारी साइड्स को ऑलमोस्ट सोच सकते हैं कि ये एक रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर खड़ा कर रहा है, तो total volume this into this into this बन जाता है जो कि इतना है। तो ये स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में elementary volume d cube r की वैल्यू इतनी होती है। तो अब आप साई स्क्वायर आपका इस टाइप का है, इसमें एक मॉड आर स्क्वायर जो कि आर का फंक्शन है, mod theta square theta dependent, mod phi square phi dependent, और यहाँ खुद d r d theta d phi के अलावा एक आर स्क्वायर फैक्टर और एक साइन थीटा फैक्टर एक्स्ट्रा आ रहा है। तो अब आप इस मल्टीप्लिकेशन को इस तरह से क्लब कीजिए, स्मॉल are वाली डिपेंडेंस वाला सारा पार्ट एक जगह, आर स्क्वायर डी आर और साथ में मॉड आर स्क्वायर, ऐसी थीटा स्क्वायर के साथ ये साइन थीटा डी थीटा और मॉड फाई स्क्वायर। ओके, ये हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम प्रोबेबिलिटी का इंटीग्रेशन करना चाहेंगे। माना आप इस रीजन के बजाय पूरे वॉल्यूम में प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करना चाहते हैं जिसे आप वन पे सेट करना चाहेंगे, या किसी बड़े वॉल्यूम के अंदर आप प्रोबेबिलिटी निकालना चाहते हैं। माना इस छोटे डब्बे के अंदर तो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू इतनी हो गई, लेकिन अगर आप छः से इस वॉल्यूम के अंदर प्रोबेबिलिटी की कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो आप इस छोटे से डब्बे का जो आंसर है उसको इंटीग्रेट करना चाहेंगे। तो जो भी हमारी रेलिवेंट लिमिट्स होंगी हम उनके ऊपर इंटीग्रेट करना चाहेंगे। पर देखिए आप ये हो क्या रहा है, ये पार्ट केवल आर का फंक्शन है, ये पार्ट केवल थीटा का फंक्शन है, ये पार्ट केवल फाई का। तो जब हम इंटीग्रेशन करेंगे जिस भी रेंज के ऊपर कर रहे हैं टोटल प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए, तो वो आपके तीन अलग अलग इंटीग्रल्स में ब्रेक हो जाएगा। एक इंटीग्रल are के ऊपर, अगर मैं पूरे स्पेस के ऊपर कर रहा हूं तब मैं इस इंटीग्रल को वन चाहूंगा नॉर्मलाइजेशन के लिए, लेकिन इन जनरल आप किसी फाइनाइट वॉल्यूम के ऊपर, ये तो आपका एलिमेंट्री वॉल्यूम था वो वाला d r r d theta, वो वाला r square sine theta d d r d theta d phi, आप इस वॉल्यूम के अंदर प्रोबेबिलिटी की कैलकुलेशन करना चाह रहे हैं, कितना चांस है मेरा इलेक्ट्रॉन इस रीजन में है, इसका इंटीग्रेशन कर दो केवल इस रीजन के ऊपर, तो आपकी बाउंड्रीज उसके हिसाब से सेट हो जाएंगी। लेकिन अगर आप इंटीग्रेशन करना चाहते हैं ओवर होल स्पेस, ये रेक्टेंगल का मतलब मेरा होल स्पेस है, होल थ्री डायमेंशनल स्पेस, तब लिमिट्स ये होंगी, फाई की लिमिट जीरो से टू पाई होती हैं, थीटा की लिमिट जीरो से पाई और आर की लिमिट जीरो से इन्फिनिटी, और उस केस में आप चाहेंगे टोटल प्रोबेबिलिटी तो वन ही बननी चाहिए over whole space, so this. तो लेकिन अब आप देख रहे हैं इंटीग्रल तीन अलग अलग पार्ट्स में टूट गया, डी आर इन दोनों में कहीं आर नहीं है तो आर का इंटीग्रेशन केवल यहाँ से अचीव होगा, थीटा का केवल यहाँ से, फाई का यहाँ से। तो अब यहाँ पे हम जो कन्वेंशनली हम जिस तरह से नॉर्मलाइजेशन की डिमांड करते हैं, हम कहते हैं ये इंटीग्रल होना चाहिए था वन, तो यहाँ पे तीन सेपरेट इंटीग्रल्स का प्रोडक्ट है और इसको ये है, इसे मैं कहूँगा रेडियल वेव फंक्शन, और ये है थीटा वेव फंक्शन, और ये है phi wave function. Wave function के पार्ट्स को भी हम वेव फंक्शन कहेंगे, ईच को मैं वेव फंक्शन कह रहा हूँ। तो बेटर चॉइस ये है आप इंडिविजुअली इन वेव फंक्शंस का नॉर्मलाइजेशन वन पे सेट करें। ये इस वेव फंक्शन के नॉर्मलाइजेशन की कंडीशन है कि integral zero to two pi mod phi square d phi one होना चाहिए। थीटा वाले के इंटीग्रेशन में एक साइन थीटा का फैक्टर एक्स्ट्रा आ रहा है। सिंपली कंडीशन ये नहीं है कि थीटा इक्वल टू जीरो से पाई थे mod phi square d theta, नहीं, शायद में साइन थीटा का फैक्टर ये इंटीग्रल होना चाहिए वन, और जो रेडियल वेव फंक्शन जब हम निकालेंगे उसके इंटीग्रल के साथ एक आर स्क्वायर का फैक्टर भी आएगा। ओके, तो ये थोड़ा सी कंसिडरेशन रहता है स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट्स में, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी और जो प्रोबेबिलिटी है उनमें फैक्टर हो सकते हैं। थीटा में वाले पार्ट में साइन थीटा का फैक्टर होता है और आर स्क्वायर वाले पार्ट में स्मॉल are square का फैक्टर होता है। Okay, you have to be careful. तो नॉर्मलाइजेशन कंडीशन हम इस तरह से सेट करते हैं, इंडिविजुअली इस इंटीग्रल का को वन डिमांड करो, इसको वन डिमांड करो, इसको वन डिमांड करो, तो प्रोडक्ट वन हो जाएगा। आप ऐसा भी कर सकते थे, आप इसको टू डिमांड करते और इसको हाफ डिमांड करते। ओके, तो फाइनल आंसर पे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर इंडिविजुअल कंडीशंस इंपोज करने में हर आदमी शायद तब अलग अलग तरीके से करता। कोई बोलता इसे टेन रखेंगे, इसे वन बाई टेन रखेंगे, तो कन्वीनियंस इसमें है, सबको वन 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 आप ये डिमांड कीजिए। Okay, individual normalization are to be set at one. अच्छा, तो अब हम नॉर्मलाइजेशन अगर करें, फाई का सॉल्यूशन ये था, फाई इक्वेशन का e to the power i time phi और उसके साथ एक कांस्टेंट, अगेन मैंने कांस्टेंट का नाम गलत लिख दिया, सी सी एम, वैसे सी फाई भी ठीक था, वो फाई के साथ का कांस्टेंट मैंने इस सेंस में लिखा होगा, बट वो कांस्टेंट खुद एम की वैल्यू पे डिपेंड करेगा। नॉर्मलाइजेशन करना बहुत आसान है, मैं नहीं कर रहा हूँ, आप सिंपली ये इंटीग्रल रखिए, फाई की जगह ये रखो, आपको ये आंसर मिल जाएगा। Okay, simply you can check it, मैं नहीं कर रहा हूँ, do this much as exercise. Similarly जो थीटा इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन हमने ये तो निकाल लिया कि थीटा इक्वेशन का सॉल्यूशन होता है associated Legendre polynomials P L M mod x, जिसको पीछे के पेज में मैंने डिस्क्राइब करके इस तरह से लिखा हुआ है, ऐसे लिखो ऐसे लिखो, इसको एफ एक्स कहा था, वट एवर। लेकिन अगर हम इसे नॉर्मलाइज करें थीटा को, ओके, तो वो इतना बनता है। मैं आपको ये भी नहीं कह रहा हूँ कि आप इस नॉर्मलाइजेशन को कर पाएँ, क्योंकि उसके लिए आपको पी एल एम की ऑर्थोनॉर्मलिटी कंडीशंस की जरूरत होगी। पर एक बार किसी मैथमेटिकल फिजिक्स के टेक्स्ट को अगर आप थोड़ा देख सकें, इवन इंटरनेट पे आप देख सकते हैं कि पी एल एम की जो ऑर्थोनॉर्मलिटी कंडीशन होती है उसमें इस प्रकार का फैक्टर आता है। इन, इनफैक्ट ये उल्टे में आता है, ठीक है, ये फैक्टर ऊपर और ये फैक्टर नीचे, बट वहाँ से ये हम नॉर्मलाइजेशन फैक्टर सेट कर सकते हैं। आप देख रहे हैं नॉर्मलाइजेशन फैक्टर एल और एम दोनों की वैल्यू पर डिपेंड कर रहा है। ओके, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ आप यहाँ पे इंटरेस्टिंग देख सकते हैं, हमने जो सब्स्टिट्यूशन किया था थीटा इक्वेशन में, हमारा वेरिएबल हमने थीटा से एक्स में चेंज किया था, कॉस थीटा बराबर एक्स। जब ये इंटीग्रेशन आप करने निकलेंगे, आप थीटा को माना एक्स के टर्म में रख रहे हैं, ये थीटा को एक्स के टर्म में रख रहे हैं, तो कॉस थीटा अगर एक्स है तो साइन थीटा डी थीटा हो जाएगा डी एक्स। आप सोच सकते हैं अगर एक्स के टर्म में हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं तब तो ये फैक्टर साइन इस तरह का नहीं है, सीधे सीधे क्या है डी एक्स है। लेकिन साथ साथ आप लिमिट्स का भी ध्यान रखेंगे। ओके, जीरो पे एक्स कितना होता है, पाई पे करस्पॉन्डिंगली, और यहाँ से भी एक माइनस साइन आएगा इंटीग्रेंड में, सो बी केयरफुल। मतलब ये इंटीग्रेशन जो है थीटा का, कैपिटल थीटा को आप, अ, function of small theta treat करके भी इंटीग्रेशन कर सकते हो, या डायरेक्टली आपने उसे जब एक्स के फंक्शन के रूप में ऑब्टेन किया है, सीधे साइन थीटा डी थीटा की जगह माइनस डी एक्स आ गया, अप्रोप्रिएटली लिमिट्स को चेंज करो और आप सीधे वहां से ये इंटीग्रेशन कर सकते हैं। ओके, तो ये, ये नॉर्मलाइज हो गए हमारे फाई फंक्शन और थीटा फंक्शन। ओके, तो अब चलते हैं वापस, वापस से सेंस फिर थीटा और फाई कहाँ से आए थे, वाई से। हमने इनिशियल सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स यहाँ से शुरू किया था, साई बराबर आर इंटू वाई, फिर वाई को ब्रेक किया था तो कैपिटल थीटा कैपिटल फाई। तो आप कैपिटल थीटा के लेकिन इक्वेशन को जरा एक क्षण के लिए आप देखें, कैपिटल थीटा की इक्वेशन ये थी, इसमें ये दिस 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 दिस, ये लैम्डा हमने बाद में निकाला था, ये एल एल प्लस वन है। ओके, और ये, ये वाला कांस्टेंट पहले यहाँ पे कैपिटल एम था और बाद में हमने पता लगा इसकी वैल्यू एम स्क्वायर है। तो ये थीटा की इक्वेशन। इस इक्वेशन में आप इस टर्म को छोड़ दें, इसको राइट हैंड साइड में ले जाओ, lambda into capital theta with a minus sign right hand side में, और बाकी ये सब चीज़ क्या है, something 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 acting on h, और ये वाला टर्म भी minus m square over sine square theta multiplied by h, या आप उसे बोल सकते हैं एक्टिंग ऑन एच। तो ये लैम्डा को छोड़ के बाकी सारा जो चीज़ है, आप अगर मैं इसको ओ ऑपरेटर कह दूं कि ये ओ कर रहा है एच पे एक्ट, तो राइट हैंड साइड कितना है, इस टर्म को मैं यहाँ ले गया माइनस लैम्डा एच। इस इक्वेशन को आप एक आइगन वैल्यू इक्वेशन भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, है ये ऑपरेटर ओ, ये सब दिस और ये, ये लैम्डा टर्म छोड़ के ये operator acting on theta is equal to minus lambda times theta, lambda है L L plus one, operator function equal to function वापस multiplied by some number, eigen value equation. तो थीटा इक्वेशन भी एक आइगन वैल्यू इक्वेशन है। मैंने आपको पिछले उसमें कहा जब हमने स्टार्ट किया, फाई इक्वेशन एल जेड या एल जेड स्क्वायर की आइगन वैल्यू इक्वेशन है, थीटा इक्वेशन भी एक आइगन वैल्यू इक्वेशन है। लेकिन अब सवाल यहाँ पे ये आता है, ये ऑपरेटर कौन सा है? फाई इक्वेशन में जो ऑपरेटर है एल जेड या एल जेड स्क्वायर आप सोचें, उसकी आइगन वैल्यू इक्वेशन है। ये किसी ऑपरेटर की आइगन वैल्यू इक्वेशन है, लेकिन ये ऑपरेटर है क्या? तो मैं इसका आंसर यहाँ पे नहीं दे रहा हूँ। आगे मैं जो डिस्कशन करूँगा, I leave this is a question कि ये किस क्या ऑपरेटर है। मैं आपको जस्ट यहाँ पे हिंट कर सकता हूँ। आगे जो हम डिस्कशन एल स्क्वायर ऑपरेटर या एल जेड या एल जेड स्क्वायर ऑपरेटर का करने वाले हैं, उसके टर्म्स में आप फिर इस ऑपरेटर को, आपको केवल ऑपरेटर लिखना है और उसको इंटरप्रेट करने की कोशिश करनी है। ये ऑपरेटर एंगुलर मोमेंटम का कौन सा कॉम्बिनेशन है, तो you can try doing that. Okay, ये, ये एरो एक्चुअली नेक्स्ट पेज पे कंटिन्यू हो रहा है, वहाँ से आप कनेक्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज पे एरो, चलो मैं पहले आपको दिखा देता हूँ, डिस्कशन भी हमारा नेक्स्ट पेज पे जा रहा है। ये, ये एरो यहाँ आएगा। ओके, पॉसिबली ये शायद मैं नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूँ, बट ये जब इस पॉइंट पे हम पहुँचेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तो उससे आप उस पिछले आंसर का, इस जो सवाल मैंने यहाँ पे रेज किया, इसको आप आंसर करने की कोशिश, कोशिश कर सकते हैं। तो अब वाई हमारा कंस्ट्रक्ट हो चुका है, जो एंगुलर पार्ट ऑफ सॉल्यूशन हम जिसे कहते हैं। अब एंगुलर पार्ट ऑफ सॉल्यूशन में हम एक्चुअली थीटा और फाई वाले पार्ट की हमें अलग-अलग बात करने की जरूरत नहीं पड़ती है। वाई हम, हमारी इक्वेशन में आया था, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल में पहले वाई आया था, वाई को हमने थीटा इंटू फाई सेपरेट किया था, और अब, अब हम वापस की ओर लौट रहे हैं, ये निकल गया, ये निकल गया, नॉर्मलाइज करके, तो हम अपना वाई कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। नॉर्मलाइजेशन फैक्टर आप देखेंगे two L plus one upon two था पिछले पेज पे, लेकिन फाई के साथ नॉर्मलाइजेशन फैक्टर टू पाई और आता है, वन अपॉन रूट टू पाई। तो कुल मिला के वाई का जो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर है, नॉर्मलाइज्ड वाई, इसे आप कह सकते हैं normalised Y function, normalised angular solution मैं कहूँगा। अब अभी मैं इसको चीज़ को हम डिटेल में एक्चुअली हम यही स्टडी करने वाले हैं, ये जो वाई निकला है ये है क्या, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी फिजिक्स में। लेकिन अभी तक चलो मैथमेटिक्स के हिसाब से ये एंगुलर पार्ट ऑफ सॉल्यूशन है, तो normalise angular part of solution ये लिखा हुआ है। अपार्ट फ्रॉम सब कॉन्स्टेंट्स ये होता है <clears throat> शेटर लेजेंड्रे पॉलिनोमियल्स और उसके साथ e to the power iota m phi, more और लेस ये इतना ही है। वाई क्योंकि दो, दोनों क्वांटम नंबर्स एल और एम की वैल्यू पे डिपेंड करेगा, तो वाई के साथ हम ये दो क्वांटम नंबर्स अब अटैच कर देते हैं। Okay, these depend on the Y, Y solutions depend on two quantum numbers theta and phi, not theta phi, L and M, and it is a function of theta and phi. तो ये है दिस। अब ये होता क्या है, अभी मैं इसका बहुत सिंपल आंसर दूँगा, फिर नेक्स्ट लेक्चर में जो हमारे लिए फिजिकली रेलिवेंट आंसर है हम उस पर जाएँगे। तो अभी तो मैंने इस वाई का एक नाम दे दिया आपको, ये है angular part of the solution of the Schrodinger equation for spherically symmetric problems. पूरा नाम अगर कहूँ कुछ इस प्रकार का शायद मैं रख दूँगा, लेकिन इसका एक दूसरा नाम भी है और ये नाम ज़्यादा पॉपुलर है, जिसे हम कहते हैं Spherical Harmonics. अब मैं यहाँ पे शो नहीं कर सकता हूँ, बट आइडिया ये है, से आपके पास एक फंक्शन है जो किसी स्फीयर की सरफेस पे डिफाइंड है। स्फीयर की सरफेस पे डिफाइंड फंक्शन से सेंस क्या है, वो केवल थीटा और फाई का फंक्शन है, आर पे डिपेंड नहीं कर रहा है। आर पे डिपेंड नहीं कर रहा है मतलब अगर आप किसी स्फीयर की सरफेस पे खड़े हो जाएँ ओके, तो स्फीयर के अलग अलग पॉइंट्स पे जो इसका वेरिएशन है, क्योंकि स्फीयर की पूरी सरफेस पे आर की वैल्यू एक ही होती है, तो वेरिएशन केवल किस पे डिपेंड करेगा, थीटा फाई। तो इसीलिए हम थीटा फाई डिपेंडेंट फंक्शन में कह सकता था, जो केवल थीटा फाई डिपेंडेंट फंक्शन है, लेकिन हम इस, इसको इस तरह से कहते हैं, हमारा फंक्शन कहाँ डिफाइंड है, सरफेस ऑफ अ स्फीयर पे डिफाइन कर रखा है हमने। ओके, तो अगर आपके पास कोई ऐसा फंक्शन है तो ये Spherical Harmonics, ये वाई एल एम क्या है चीज़ें हैं, ये वाई एल एम ऐसी चीज़ें हैं कि आप किसी भी arbitrary function of f theta phi को इन वाई एल एम के टर्म्स में एक्सपैंड कर सकते हैं। अलग अलग वाई लीजिए, अलग अलग वाई का मतलब अलग अलग एल वैल्यू और अलग अलग एम वैल्यू वाले, और सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन जितने बन सकते हैं, L equal to in principle L runs from zero to infinity, in principle M runs from for a particular value of L for from minus L to plus L. तो वो जितने पॉसिबल आप सुपरपोजिशन कर सकते हैं इनके, उनको उनको मिला के आप किसी भी arbitrary function, uh, of theta phi को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। ओके, ये चीज़ आप अगर देखें, फूरियर एनालिसिस आप लोगों ने किया होगा, आर्बिट्री फंक्शन वहाँ पीरियोडिक कहते हैं, पर नॉन पीरियोडिक के लिए भी चल जाता है वो। ओके, उसमें इनफाइनाइट कंपोनेंट्स और वो हो जाता है, बट वन डायमेंशन के केस में आपका कोई फंक्शन है, वन डायमेंशन ये केवल एक्स का फंक्शन मतलब वन डायमेंशन, वन डायमेंशन में अगर आपके पास कोई फंक्शन है तो आप उसे साइन ओमेगा एक्स और कोस ओमेगा एक्स के टर्म्स में एक्सपेंड करके लिख सकते हैं, और उनको हम हार्मोनिक्स तो कहते हैं। आर्बिट्री फंक्शन जी एक्स कोई है वन डायमेंशन में वन डी लाइन के अलॉन्ग, तो आप उसे साइन ओमेगा एक्स और कॉस ओमेगा एक्स हार्मोनिक्स के टर्म में एक्सपेंड करते हैं। तो ऐसी ये जो वाई एल एम है, ये हैं स्फीयर की सरफेस पे के लिए हार्मोनिक्स का काम करते हैं, ये किसी भी आर्बिट्री फंक्शन का एक्सपेंशन अलाउ करते हैं, तो ये इसीलिए इसका नाम पड़ा Spherical Harmonics. हार्मोनिक्स हैं लेकिन नॉर्मल कन्वेंशनल वन डायमेंशन या टू डायमेंशन में उसके प्लेन में नहीं, ओके, स्फीयर की सरफेस पे। ओके, तो दिस, और ये कंडीशन आती कहाँ से है, क्यों ये हो पाता है, अगर आप लोग को एनालिसिस आपने ढंग से पढ़ा है, फूरियर एनालिसिस ओरिजिनेट कहाँ से होता है, फूरियर एनालिसिस बेसिकली डिपेंड करता है कि साइन और कॉस जो हैं वो एक कंप्लीट ऑर्थोनॉर्मल सेट बनाते हैं। ओके, वहाँ से ओरिजिनेट होती है ये चीज़। तो ये, ये जो वाई एल एम्स हैं, ये मैं यहाँ पे शो नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन ये वाई एल एम्स जो हैं ये भी एक कंप्लीट ऑर्थोनॉर्मल सेट बनाते हैं। मतलब से आप वाई स्टार वाई लें, लेकिन एक जो है के क्वांटम नंबर एल और एम है और दूसरे के एल डैश और एम डैश हैं। इसके साथ आपका प्रॉपर इंटीग्रेटिंग वॉल्यूम भी आएगा, ठीक है, आप लोग खुद देखेंगे थीटा और फाई के साथ क्या factor, d theta d phi के साथ और क्या आएगा वो, ओके। लेकिन अगर आप इसे पूरे स्पेस के ऊपर इंटीग्रेट करें, ओके, ये एल एम क्वांटम नंबर्स के साथ, ये एल डैश एम डैश, तो आपको पता लगता है जो आपका आंसर बनेगा अपार्ट फ्रॉम सम कॉन्स्टेंट्स, उसमें डेल्टा एल एल डैश और डेल्टा एम एम डैश आता है। ये डेल्टा एल एल डैश और डेल्टा एम एम डैश क्या है, क्रोनेकर डेल्टा सिंबल, ये मैंने डिस्कस किया था। अगर एल और एल डैश एक ही होंगे तभी ये वन होगा, अदरवाइज होगा जीरो। ऐसे ये वाला क्रोनेकर डेल्टा एम और एम डैश वन हो, सेम होंगे तभी वन होगा, अदरवाइज जीरो। तो इसका मतलब इस इंटीग्रल के सर्वाइव करने की कंडीशन क्या है, ये एल बराबर एल डैश हो और ये एम बराबर क्या हो, एम डैश। मतलब खुद के साथ एक स्टार लेके अगर खुद के साथ मल्टीप्लाई किया, खुद के साथ क्यों कह रहा हूँ, अगर एल और एल डैश सेम होने चाहिए और एम और एम डैश सेम होने चाहिए इंटीग्रल के सर्वाइव करने के लिए, तो इसका मतलब ये और ये एक ही फंक्शन तो है, एक का स्टार ले रखा है। तो अगर फंक्शन को खुद के साथ उसका स्केलर प्रोडक्ट लिया जाए तब तो इंटीग्रल है वन, और अगर एल एल डैश से अलग हो या एम एम डैश से अलग हो या दोनों ही अलग हो तब तो अलग अलग वाई हैं। से मैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ y one zero y one zero star लेके करके इंटीग्रेट करें, आपको अपार्ट फ्रॉम कॉन्स्टेंट्स यहाँ से वन यहाँ से वन इंटीग्रल सर्वाइव करेगा, ठीक है। बाद में आप उस इंटीग्रल को नॉर्मलाइज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये करना चाहें वाई टू ज़ीरो और वाई से वन माइनस वन, ये एल की वैल्यू एम की वैल्यू एल की वैल्यू करस्पॉन्डिंग एम की वैल्यू, ये सारे अलाउड कॉम्बिनेशन हैं। अगर आप इसका स्टार लेके इसके साथ मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट करेंगे तो आपको इंटीग्रेशन जीरो मिलेगा, ओके, क्योंकि एल भी मैच नहीं कर रहा है, एम भी, एक भी अगर मैच नहीं करता, चलो मैं इसके साथ ही कर लेता हूँ इंटीग्रेशन टू जीरो और वन जीरो का, एम की वैल्यू तो मैच कर रही है तो ये वाला टर्म तो वन बन जाएगा, पर एल की वैल्यू मैच कहाँ कर रही है, तो इसलिए इंटीग्रल जीरो। तो ये ऑर्थोनॉर्मलिटी कंडीशन है Spherical Harmonics की, और इसीलिए, बल्कि ऐसा बोलना चाहिए क्योंकि ये ऑर्थोनॉर्मलिटी प्रॉपर्टी है इसीलिए ये हार्मोनिक्स की तरह वर्क कर पाते हैं, क्योंकि साइन और कॉस में भी ऑर्थोनॉर्मलिटी होती है इसलिए वो हार्मोनिक्स की तरह, हार्मोनिक्स मतलब एक्सपेंशन में हेल्प करते हैं, ओके। तो इसीलिए स्फीयर, स्फीयर के सरफेस पे ये एक्सपेंशन में हेल्प करते हैं। इन, इनकी मदद से आप आर्बिट्री फंक्शन को केवल इनके टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं apart from some coefficients. Again ये कोफिशिएंट एल और एम की वैल्यू पे डिपेंड करेगा। आपने फूरियर एनालिसिस किया होगा तो हर टर्म का फूरियर कोफिशिएंट अलग-अलग आता है, तो ऐसे ही ये इस केस का एक्सपेंशन कोफिशिएंट है। But this is the basic idea क्यों हम इनको Spherical Harmonics कहते हैं, ओके। अच्छा, ओके, let me continue. अब लेकिन फिजिक्स में मैं इसको एक और नाम दूंगा, इससे भी हम सेटिस्फाइड नहीं है। जो हम इसे फिजिक्स में नाम देंगे वो मैंने अभी यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति के लिए छोड़ रखा है, okay, but something has to be filled here. Y की इक्वेशन देखिए आप, जहाँ पे हमने सेपरेट किया था psi equal to R Y और फिर वाई को अलग, लेकिन अब मैं वाई की इक्वेशन पे आ गया फिर से वापस। उसे अगर आप इस ऑर्डर में सोचें, हमने आर और वाई की इक्वेशन सेपरेट की, ये और ये सारी, फिर हमने वाई की इक्वेशन को खुद सेपरेट किया थीटा इक्वेशन और फाई इक्वेशन में। अब मैं ये और ये मेरे कंस्ट्रक्ट हो चुके हैं, तो अब मैं इनके टर्म्स में बात नहीं करूंगा, शायद मैं वापस इधर की ओर जा रहा हूं। अब हम सारी बात वाई के टर्म में करेंगे, वाई। तो वाई की इक्वेशन आप फिर से देखें तो वाई की इक्वेशन ये थी, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल में जो मिला था, वाई की equation one upon sine theta del by del theta sine theta del by del theta plus one upon sine square theta del two by del phi two acting on y, जो कि थीटा फाई का फंक्शन है, बराबर minus lambda, both sides must be equal to some constant, वहां से माइनस लैम्डा टाइम्स वाई। ये जो चीज़ है वैसे ही आप देख लें, अगर आप नेक्स्ट लाइन पर अभी नहीं भी देखें, ये एक ऑपरेटर है, operator acting on y equal to y multiplied by some number. ये एक आइगन वैल्यू इक्वेशन है, वाई की आइगन वैल्यू इक्वेशन है। ये वो पिछले पेज की जो मैंने आपको सवाल पूछा वो आइगन वैल्यू इक्वेशन नहीं है, वो थीटा की आइगन वैल्यू इक्वेशन थी, ये वाई की आइगन वैल्यू इक्वेशन है, ओके।
लेकिन मैंने आपको पीछे ये भी बताया था, ये जो ऑपरेटर जिसे मैंने स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा है, जो इस इक्वेशन के लेफ्ट हैंड साइड पे वाई पे ऑपरेट हो रहा है, ये बेसिकली एल स्क्वायर ऑपरेटर जो होता है, angular momentum squared operator upon minus h cross square, इतना इसमें मिसिंग होता है, बाकी ये कुल मिला के केवल एल स्क्वायर ऑपरेटर है। तो इस इक्वेशन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, L square upon minus h cross square acting on y equal to this. H cross square को आप राइट हैंड साइड में ले जाओ इस टर्म के साथ, तो माइनस माइनस से plus lambda h cross square y. हमने वाई की इक्वेशन सॉल्व कर दी है, लेकिन अब उसे हम देख रहे हैं एक्चुअली किया क्या था। एक्चुअली आपने और वाई के साथ मैंने इंडिसीज अटैच कर दिए हैं, जिस इक्वेशन को हमने सॉल्व किया, मेथड जो भी था, वो आंसर जो है बेसिकली मैंने ये निकाला कि हाँ, जब एल स्क्वायर ऑपरेटर वाई जो कि एल एम पे डिपेंड करता है तो आपको lambda times h cross square y L M मिलता है, और लैम्डा की वैल्यू ही हमने डिटरमिन की, लैम्डा भी डिटरमिन किया और वाई एल एम भी डिटरमिन कर चुके हैं ये, तो लैम्डा है L L plus one h cross square, operator function some value function, L square operator की आइगन वैल्यू इक्वेशन सॉल्व की है। अगर मैं कहूँ इससे ज़्यादा हमने कुछ नहीं किया है, अब काम बहुत ज़्यादा था, लेकिन अब मैं कंडेंस करके ताकि हम दिमाग में भी आराम से बैठा सकें, ये इतनी सारी मैथमेटिक्स थी क्या, वाई को ये किया और ये किया, ब्रेक करके और आंसर निकाले, पहले एम क्वांटम नंबर और उसका वेव फंक्शन और फिर एल क्वांटम नंबर और फिर पी एल एम, ये सब, और फिर नॉर्मलाइजेशन और ये ये सब। आपने लास्ट में किया क्या है, इस प्रोसेस के दौरान आपने वाई एल एम निकाला है और एल और एम क्वांटम नंबर्स निकाले हैं, तो कुल मिला के आपने इस आइगन वैल्यू इक्वेशन को सॉल्व किया है। तो जो थीटा फाई एंगुलर पार्ट का सॉल्यूशन था वो एल स्क्वायर आई ऑपरेटर की आइगन वैल्यू इक्वेशन का सॉल्यूशन था। ओके, अगेन मैं रिमाइंड यहाँ पे कराऊंगा आपका, एल जब मैंने यहाँ पे लिखा है, ओके, तो मुझे ये लिखना एक बार एटलीस्ट लिखना चाहिए एल की अलाउड वैल्यूज ये हैं। इस इक्वेशन में कहीं पे एम नहीं आ रहा तो एम मैंने ओमिट कर रखा है, वैसे एम भी यहाँ आ रहा है, एम भी मुझे लिखना चाहिए था। ओके, एम इसके अंदर आ रहा है, आइगन वैल्यू में नहीं आ रहा है, पर वाई तो एम की वैल्यू पे भी डिपेंड करता है। अच्छा, इस फॉर्म को आगे, ये तो बार बार हमारे पास फॉर्म आएगी, बट ये फॉर्म और जगह भी यूजफुल होगी अगर मैं उस सेंस में कहूँ। रेडियल इक्वेशन जब हम लिखने लगेंगे तो सीधे सीधे रेडियल इक्वेशन हम कैसे लिख सकते हैं, वहां पे ये चीज़ आपको हेल्प करेगी। ओके, अच्छा, तो सॉल्विंग the Y equation मतलब बेसिकली क्या था, solving eigen value equation for L square. Okay, और ये चीज़ भी ध्यान रखें, हो सकता है मैं बार बार बोलूँ कि हाइड्रोजन एटम, हाइड्रोजन एटम की बात करूँ, बट ये जो हमने अभी तक थीटा फाई इक्वेशन का सॉल्यूशन किया है वो तो कहीं वी पे पोटेंशियल पे डिपेंड ही नहीं करता है, केवल पोटेंशियल स्फेरिकली सिमेट्रिक है तो थीटा फाई और वाई और ये जो सारा डिस्कशन है ये अप्लाई होगा। पोटेंशियल के हिसाब से रेडियल इक्वेशन का सॉल्यूशन बदलेगा, पर ये जो सारा डिस्कशन है ये होल्ड करेगा। ओके, तो एंगुलर मोमेंटम के आइडियाज़ अभी मैं आगे डेवलप करूंगा, हो सकता है मैं बार बार उसे हाइड्रोजन एटम के संदर्भ में कह रहा हूं, लेकिन आप सोचिए कोई भी स्फेरिकली सिमेट्रिक सिस्टम है वहां ये आइडियाज़ अप्लाई होंगे। ओके, अच्छा, लेकिन अब कहानी यहीं खत्म नहीं होती है। तो ये वाई की एक और प्रॉपर्टी पता लगी, वाई को मैंने पहले कहा अच्छा ये एंगुलर पार्ट ऑफ सॉल्यूशन है, फिर मैंने कहा ये Spherical Harmonics, ये, ये तो हम मैथमेटिक्स करके लाए, this is well justified, इसका मैंने जस्टिफिकेशन नहीं दिया, लेकिन मुझे ना इसकी ज़रूरत है ना इसकी, ये तो ठीक ही है, लेकिन जो फिजिक्स में रेलिवेंस है वो ये है।
ये एल जेड के, ये L square Y L M का, वाई एल एम जो है एल स्क्वायर का आइगन फंक्शन है। L square operator eigen function, eigen function वापस मल्टीप्लाइड बाई आइगन वैल्यू। ये Y L M L square operator का आइगन फंक्शन है। गुड, पर कहानी यहीं खत्म नहीं होती है। अगर आप वाई एल एम पे केवल एल जेड ऑपरेटर को ऑपरेट करें, वाई एल एम पे, इस, जिसे हम अभी तक Spherical Harmonics कहेंगे माना, आपको कैलकुलेशन बहुत ईजी है, L Z operator minus iota h cross del by del phi होता है। वाई एल एम खुद आपका अपार्ट फ्रॉम कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंट्स का कोई रोल नहीं है इस ऑपरेशन में, capital theta into capital phi, differentiation phi के रेस्पेक्ट में होना है, इस पार्ट में कहीं फाई नहीं है तो ये तो डिफ्रेंशिएट हुआ नहीं, बाहर आ गया। अब इस पूरे ने एक्ट करना है फाई पे, आपको यहाँ डिफ्रेंशिएट करने की जरूरत भी नहीं है। फिर से ये एल जेड ऑपरेटर ही है, आप इसको ऐसा सोचिए L Z operator this into this पे एक्ट कर रहा था, पर एल जेड ऑपरेटर थीटा को तो कुछ उस पर फर्क पड़ता ही नहीं है, थीटा ट्रांसपेरेंट होके बाहर आ जाता है, और एल जेड ऑपरेटर एक्ट कर रहा है फाई पे, और एल जेड ऑपरेटर फाई के साथ एक आइगन वैल्यू इक्वेशन देता है M H cross times phi, और एम एच क्रॉस आपने एक किनारे रखा नंबर नंबर, और capital theta into capital phi, फिर से हमारा वाई तो है। तो कुल मिला के हुआ क्या, एल जेड ऑपरेटर ने वाई पे एक्ट किया तो वाई वापस, थीटा पार्ट पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा, फाई पार्ट के साथ उसने एम एच एक्स्ट्रा दिया और फिर से फाई जनरेट हो गया, तो थीटा फाई वापस मिले मतलब वाई वापस मिल गया, और एक्स्ट्रा कितना एम एच क्रॉस। ये भी तो आइगन वैल्यू इक्वेशन है, और इस समय आइगन फंक्शन कौन है, Y L M, eigen value M H cross, eigen function Y L M. तो ये वाई एल एम कोई ऑर्डिनरी चीज़ नहीं है, ये दो एंगुलर मोमेंटम के ऑपरेटर्स जो हैं एल स्क्वायर और एल जेड, इन दोनों का साइमल्टेनियस आइगन फंक्शन है। एक ही Y L M L square का भी आइगन फंक्शन होता है, उस समय eigen value L L plus one h cross square होती है, और वही Y L M L Z operator का भी आइगन फंक्शन होता है, eigen function with eigen value M h cross. Again limits मुझे लिखनी चाहिए इस इक्वेशन में, एम की अलाउड वैल्यू ये है और M less than equal to L, okay, ये रिस्ट्रिक्शन है। तो एल जेड की को हमने चेक कर लिया, एल जेड के आइगन फंक्शन, हाँ एल जेड का आइगन फंक्शन आप बोल सकते हैं, एल जेड का आइगन फंक्शन वाई एल एम भी है, और पहले हम जब मैंने फाई इक्वेशन की बात की इस लेक्चर के शुरू में, तो वहाँ पे तो हमने देखा ही था खुद जो कैपिटल फाई फंक्शन है वो तो एल जेड का आइगन फंक्शन है ही। दोनों केस में आइगन वैल्यू कितनी है, एम एच क्रॉस। पर मैं यहाँ पे उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे इन दो लाइन्स को, इन दो ब्लॉक्स को देखिए, ये Y L M Y L M, ये एल स्क्वायर एक साथ इन दोनों का आइगन फंक्शन है, okay, simultaneously the eigen function of two angular momentum operators. तो इसके बाद का डिस्कशन हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, that would be even more physics. अभी भी हमारी फिजिक्स अभी पूरी डेवलप नहीं हुई है, बट ये, ये एक पहला फिजिकल कंटेंट आ रहा है। ये वाई जो हमने सॉल्व करके निकाला एंगुलर सॉल्यूशन Spherical Harmonics, वो असल में दो एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर्स का आइगन फंक्शन है साइमल्टेनियसली एक साथ। So, uh, in the next lecture we will discuss more, uh, physical implications of these results. Uh, thank you everybody.